Hello friends, welcome back to our channel. आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि विद्यालय का क्या असर पड़ता है बच्चों के विकास में। इससे पिछले वाले वीडियो में हमने परिवार और समुदाय के बारे में जाना था। तो देखिए क्या है, school शब्द की उत्पत्ति यूनानी शब्द स्कूला से हुई है, जिसका अर्थ होता है अवकाश। ए एफ लीच के अनुसार वाद विवाद या वार्ता के स्थान जहां एथेंस के युवक अपने अवकाश के समय को खेलकूद, व्यायाम और युद्ध के प्रशिक्षण में व्यतीत करते थे, धीरे धीरे दर्शन तथा उच्च कलाओं के स्कूलों में बदल गए। एकेडमी के सुंदर उद्यानों में व्यतीत किए जाने वाले अवकाश के माध्यम से स्कूलों में बदल गए। एकेडमी के सुंदर उद्यानों में व्यतीत किए जाने वाले अवकाश के माध्यम से स्कूलों का विकास हुआ। उसके बाद है जे एस रॉस के अनुसार विद्यालय वे संस्थाएं हैं जिनको सभ्य मानव ने इस दृष्टि से स्थापित किया है कि समाज में सुव्यवस्थित तथा योग्य सदस्यता के लिए बालकों की तैयारी में सहायता मिले। उसके बाद है ओटावे के अनुसार विद्यालय युवकों को विशेष प्रकार की शिक्षा देने वाले सामाजिक आविष्कार के रूप में समझे जाते हैं। उसके बाद है एस बालकृष्ण जोशी के अनुसार किसी भी राष्ट्र की प्रगति का निर्णय विधानसभाओं, न्यायालयों और फैक्ट्रियों में वही वरन विद्यालयों में होता है। उसके बाद है विद्यालय की आवश्यकता एवं महत्व। पहला है विशिष्ट वातावरण की व्यवस्था। विद्यालय सीखने सिखाने का एक विशिष्ट स्थान होता है। विद्यालय में सीखते भी हैं और सिखाते भी हैं। यहाँ पर विद्यार्थी को ज्ञान प्राप्त करने का एक विशिष्ट वातावरण मिलता है। उसके बाद है घर से शिक्षा का श्रेष्ठ स्थान विद्यालय। घर पर विद्यालय शिक्षा प्राप्त करने की दृष्टि से घर की अपेक्षा विद्यालय उत्तम साधन है, क्योंकि विद्यालय में विभिन्न सांस्कृतिक पृष्ठभूमि के बच्चे आते हैं और यह परस्पर परिणाम स्वरूप उनमें रुचियों, दृष्टिकोणों, प्रवृत्तियों, आमतौर पर गुणों का विकास होता है, जो कि चार दीवारी में संभव नहीं है। उसके बाद है बहुमुखी सांस्कृतिक चेतना का विकास। विद्यालय में छात्र क्योंकि विभिन्न प्रकारों पर, परिवार से, समुदाय से, संस्कृति से आते हैं और उनमें पारस्परिक संपर्क के फलस्वरूप बहुमुखी सांस्कृतिक चेतना का विकास होता है। एक हिंदू बच्चा मुस्लिम बच्चे से सीखता है, मुस्लिम बच्चा हिंदू से सीखता है, इसी तरह से सिख ईसाई आपस में सभी सीखते हैं, तो बहुमुखी चेतना का विकास होता है। उसके बाद है व्यक्तित्व का सामंजस्य पूर्ण विकास। वैसे तो धर्म, समाज, परिवार ये भी शिक्षा के अनौपचारिक साधन हैं, परंतु अगर हम व्यक्तित्व की सामंजस्य पूर्ण विकास की बात करें तो विद्यालय में ही बच्चे के व्यक्तित्व का सामंजस्यपूर्ण विकास होता है।
वह कैसे होता है? विद्यालय का पहले से ही नियोजित कार्यक्रम होता है और निश्चित उद्देश्य होता है और इसका बालक के व्यक्तित्व पर अच्छा प्रभाव पड़ता है और उसके व्यक्तित्व का सामंजस्यपूर्ण विकास संभव हो पाता है। उसके बाद है घर व विश्व को जोड़ने वाली कड़ी। जब बालक विद्यालय में आता है तो उसका संपर्क अनेक संप्रदाय और संस्कृति में पले बड़े बच्चों से होता है और वह बाहरी विश्व की घटनाओं से अपने आप को जोड़ने लगता है। उसके उसके बाद है शिक्षित नागरिकों का निर्माण। हमारा देश उसके बाद है शिक्षित नागरिकों का निर्माण। हमारा देश प्रजातांत्रिक देश है और प्रजातंत्र को सफल बनाने और संपूर्ण राष्ट्र को सर्वांगीण उन्नति के लिए नागरिकों का शिक्षित होना आवश्यक है। उसके बाद है समाज का निरंतर विकास। शिक्षा एक सामाजिक प्रक्रिया है। विद्यालय एक प्रमुख सामाजिक संस्था है। सामुदायिक जीवन का एक रूप होने के कारण विद्यालय में समाज को निरंतरता और विकास के लिए सभी प्रभावपूर्ण साधन केंद्रित होते हैं। उसके बाद है जीवन की जटिलता। आज का जीवन बहुत ही जटिल है। आवश्यकताओं की मांग अधिक है और महँगाई बहुत अधिक है। विशेष रूप से आर्थिक क्षेत्र में कंपटीशन का बोलबाला है और इन सब परिस्थिति में मनुष्य का सारा समय संघर्ष में बीत जाता है। उसे अब इतना समय नहीं है कि वे अपने बच्चों की शिक्षा पर ध्यान दें। उसके बाद है आदर्शों का विचारधाराओं का प्रसार। संसार में विभिन्न प्रकार के राज्य हैं। कई प्रजातांत्रिक हैं, कोई सम साम्यवादी हैं। वे सभी राज्य चाहते हैं कि उन, उसके, उनके भावी नागरिकों को आदर्शों और विचारधाराओं की शिक्षा मिले और निश्चित ही इस दिशा में विद्यालय से बढ़कर और कोई स्थान नहीं हो सकता। उसके बाद है विद्यालय के कार्य। पहला है मानसिक शक्तियों का विकास, चारित्रिक विकास, सामाजिक भावना का विकास, नागरिकता के गुणों का विकास, शारीरिक विकास, सांस्कृतिक विकास, व्यावसायिक व औद्योगिक शिक्षा। तो यही सब था फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ आपको सही में आ गया होगा। तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना। Thanks for watching this video.